क्या आप भी Train से चुरा कर ले जाते हैं चादर और तौलिए? तो क्या आपको भर सकता है जुर्माना या फिर हो सकती है जेल? इस वीडियो में आपको सभी कुछ पता लगेगा। भारतीय रेलवे से रोजाना आप और लाखों लोग सफर करते हैं और सफर के दौरान आपको किसी चीज की परेशानी ना हो, इसके लिए रेलवे खास ख्याल रखता है। सफर के दौरान यात्रियों को रेलवे की तरफ से तौलिए दिए जाते हैं। यात्री इन सामान का इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि कुछ लोग इसे यात्रा खत्म होने के बाद अपने साथ बैग में रख के घर लेकर चले जाते हैं। रेलवे में ऐसा कोई नियम नहीं है कि आप Train में मिली चादर और तौलिए को घर लेकर जा सकते हैं। ऐसा करना आप पर भारी पड़ सकता है। अब तक 14 करोड़ के तौलिए और चादर Train से चोरी हो चुके हैं। बता दें कि अगर Train के बाहर भी आपके पास बेड रोल का कोई सामान मिलता है तो आप पर कार्रवाई की जा सकती है। तो जानते हैं कि अगर किसी के पास बेड रोल का कोई सामान मिलता है या कोई चादर तौलिया चुरा कर ले जाता है तो उस पर क्या कार्रवाई होती है और इसके लिए क्या सजा है। तो बता दें कि सफर के लिए दिए जाने वाला बेडरोल भी कई लोग घर चल लेकर चले जाते हैं। अगर कोई ऐसा करने के बाद पकड़ा जाता है तो उस यात्री पर कार्रवाई की जा सकती है। दरअसल ये रेलवे की प्रॉपर्टी मानी जाती है और रेलवे प्रॉपर्टी एक्ट के तहत Train से सामान चुराने पर कार्रवाई का प्रावधान है। ऐसे में इस जुर्म के लिए एक साल की सजा हो सकती है और एक हजार रुपए का जुर्माना भी लग सकता है। जेल की सजा पाँच साल तक भी बढ़ाई जा सकती है। जब भी आप एसी कोच में सफर करते हैं तो आपको रेलवे की ओर से बेडरोल में दो चादर, एक कंबल, एक तकिया, एक तकिए का कवर और तौलिया शामिल होता है। हालांकि अब रेलवे की ओर से तौलिया कम ही दिया जाता है। वहीं बेडरोल सिर्फ एसी क्लास में सफर करने वालों को ही दिया जाता है। डेटा के मुताबिक 2017 और 18 में लगभग 2 लाख तौलिए, अस्सी हजार से ज्यादा चादरें, पाँच हजार से ज्यादा तकिए का कवर और सात हजार से भी ज्यादा कंबल चोरी हुए थे। इसी तरह से हर साल बड़ी संख्या में बेडरोल का सामान चोरी हो जाता है। माना जाता है कि इस सामान की वैल्यू करीब 14 करोड़ रुपए है। ऐसे में रेलवे ने अटेंडेंट्स को Train में की यात्रा खत्म होने से आधा घंटे पहले ही बेडरोल का सामान इकट्ठा करने की सलाह दी गई थी ताकि लोग इनकी चोरी ना कर सके। तो ऐसे में अगर अब अगली बार आप Train से सफ़र करते हैं और तौलिया और चादर चुराने का दिमाग में आपके आता है तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि इसका भारी भुगतान आपको भरना पड़ सकता है अगर आप पकड़े गए तो। तो ऐसे में इस खबर पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए India News.